शेहर में अत्रिक्ते पुलीस थाना निर्मिती सही शेहर में बंद पड़े सीसी टीवी यंद्रना के बावर जल्दी निर्ना लिया जाएगा शेहर के अवेद धंदे बढ़ती गुनेगारी रोकने ततकाल कदम उठाए जाएंगे इसमे नागरिकों ने सयोग करने का आवाहन पुलीस अधिक्षक नुरुल हसन ने जन्ता से किया है नव नियुक्त पुलीस अधिक्षक नुरुल हसन ने शेहर की लोग प्रतिनी धी माध्यम प्रतिनी धी वनागरिकों से सवाथ साथ का शेहर की कानून और सूव वैवस्त था स्तिती का जायजा लिया इस वक्ट शहर के दामिनी पथक निर्मिती करके शहर के मिला वलड़कियों को नियाय देने की मांग सहा अवेद धंदे रेती चोड रोकने की मांग की गई पुलीस अधिक्षक नूरूल हसन ने दामीनी पथक साथी अलग से वाहतुक पथक की ततकाल निर्मिती करने की मांग मन्सूर की आपको पता दे कि इस शहर में खुले आम अवेद धंदे शुरू होने से गुनेगारी बढ़ रही है इस ओर ध्यान की जा गया शहर की अस्तवेस्त यातायत सालों से बन पड़ी CCTV यंत्रना बढ़ती गुनेकारी पर यंत्रना के लिए अलग से पुलीस थाने की मांग इस समय की गई इस मौके पर सकारात्मक रुक अपनाते हुए जिरो टॉलेरंस इस उक्रम के अंतरकत गुनेगारों पर नियंत्रन करते हुए आम जंता को नियाए दिने का आश्वासन भी दिया गया पुलीस करते हुए के जके जल्दी QR कोड की ववस्ता की जाने की भी जानकारी दी गई ववड़ जल्दे साथी बन्ध करने साथी जेकाइ गरज आदे कर आथा हे सर्व देशान अखान आओन आई कि आपन पुढ़े यों तो मैचन नंबर वरिष लोक optim परियंता आए आपन पुड़े यूँद सूचन दिया और पुलिसान चा सहकारे करा जे काई अवय धन्दे तुन चे शहरा चालू आहे नकिश का नाब बंद करने चब प्रेद्र करू हिंगनगाट शहर एक चांगला शांतपुरी ये शहरा है या शहरा ते जास्त जास्त लोग 99.99% लोग कमें लोग जास्त आहे ऐनिद तर सब्चल छ जास्त लोग आए तर्व जास्त लोग आपन हिंगन घट से केमरामेन योगेश लखोटे के साथ रवी येनोरकर की रिपोर्ट